दोस्तों नमस्कार, मैं हूं कैलाश सिंह और आप देख रहे हैं KS Field. आज की इस वीडियो में मैं आपको HDFC Bank ke credit card के बिल की पेमेंट कैसे करते हैं लाइव प्रूफ दिखाने वाला हूं। तो अगर आपके पास HDFC Bank का कोई भी credit card है, उस credit card से आपने शॉपिंग की है, अब आपको ये पता नहीं है कि भाई आपका बिल कितने रुपए का जनरेट हुआ है, कितने रुपए का बिल बना है और उसकी ड्यू डेट कब होने वाली है और कब उसका कितने रुपए का पेमेंट करना है, तो ये सब कुछ आप जान पाएंगे। साथ ही साथ आप यहाँ पर एक मिनट के अंदर अपने credit card की पेमेंट भी कर पाएंगे। दोस्तों सबसे पहले आप यहाँ पर देख लें, credit card के बिल की पेमेंट करने के लिए सबसे पहले आपको अपने प्ले स्टोर पर जाना है। प्ले स्टोर पर जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप सर्च करेंगे Cred, C R E D, Cred. Cred search करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक एप्लीकेशन देखने को मिलेगा। ये जो मोबाइल ऐप देखने को मिलेगा, इसकी जो रेटिंग है फाइव में से फोर पॉइंट एट है। बाईस लाख से ज़्यादा लोगों ने इसको रिव्यू किया है और साथ ही साथ दोस्तों एक करोड़ से ज़्यादा लोग जो है यहाँ पर अपने credit card का सेटलमेंट करते हैं। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा इंस्टॉल वाला ऑप्शन। इंस्टॉल पर क्लिक करके आप ओपन पर क्लिक करेंगे और जैसे ही आप ओपन पर क्लिक करेंगे दोस्तों आपसे यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर पूछा जाएगा। यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर दे देना है। मोबाइल नंबर देने के बाद दोस्तों आप देखेंगे मेरे सामने ये वाला इंटरफेस आया। अब उसके बाद होगा क्या दोस्तों, यहाँ पर जब आप अपना मोबाइल नंबर देकर साइन अप वगैरह कर लेंगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलता है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको नीचे तीन ऑप्शन देखने को मिलते हैं। पहला ऑप्शन है स्कैन एंड पे, यहाँ से आप स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं क्यूआर कोड को। आगे आपको आपकी प्रोफाइल देखने को मिल जाएगी और उसके बाद आपको देखने को मिलेगा credit card. ये जो credit card वाला ऑप्शन है यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन आएगा ऐड कार्ड वाला, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं ऐड कार्ड करने का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। अब इससे क्या होगा दोस्तों, आप यहाँ पर अपना credit card को ऐड कर पाएंगे। अब यहाँ पर दोस्तों ऐड कार्ड पर क्लिक करेंगे। ऐड कार्ड पर क्लिक करने के बाद आपके सामने दोस्तों हो सकता है कि आपको अब स्क्रीन देखने को नहीं मिल रही होगी क्योंकि एक सिक्योरिटी रीजन के वजह से देखने को नहीं मिलती है। अब यहाँ पर करना क्या होता है दोस्तों, सबसे पहले आप अपने कार्ड का, ठीक है, सोलह अंकों का जो नंबर है उसको डाल देंगे। आपके कार्ड पर जो आपका नाम है वो डाल देंगे, ठीक है। और वो डालने के बाद दोस्तों आप जो है नीचे प्रोसीड पर क्लिक करेंगे और प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी डालकर, ठीक है, अपने कार्ड को यहाँ पर ऐड कर लेंगे। जब आपका कार्ड यहाँ पर ऐड हो जाएगा तो आपको दोस्तों आपका जो कार्ड है कुछ इस तरीके से यहाँ पर देखने को मिलता है, ठीक है। थोड़ा सा नीचे स्कोर करेंगे तो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। अभी जैसे कि आप मेरे कार्ड की जो टोटल आउटस्टैंडिंग है वो सोलह और सत्रह हज़ार एक सौ छियासठ रुपये है। तो नीचे दोस्तों आपका कार्ड कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। जैसा अभी आप देख सकते हो मेरा जो HDFC Bank का credit card है उसमें नौ हज़ार छः सौ तिरसठ रुपये, ठीक है, ड्यू देखने को मिल रहा है। मतलब इतने रुपये की मैंने शॉपिंग की है। और इस credit card की जो ड्यू डेट है दोस्तों वो सात दिन के बाद आने वाली है, सात दिन के अंदर आ जाएगी, ठीक है, due date in seven days, ठीक है। अब यहाँ पर जो हमारे कार्ड की लिमिट होगी वो यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो मेरे credit card की लिमिट जो है दोस्तों वो चौंसठ हज़ार रुपये है, नौ हज़ार छः सौ तिरसठ रुपये मैंने यहाँ पर शॉपिंग की है। तो टोटल मिलाकर अभी जो बैलेंस बचा हुआ है जो मैं और शॉपिंग कर सकता हूँ वो चौवन हज़ार तीन सौ सैंतीस रुपये की कर सकता हूँ। तो दोस्तों ऐसे में आप देख सकते हो कि credit card का, ठीक है, यहाँ पर हमारा बिल बन चुका है। अब इसको हम कैसे रीपेमेंट करेंगे सबसे पहले वो देख लें।
यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा दोस्तों एक ऑप्शन पे इंस्टेंट, इस पर मैं क्लिक करूंगा और जैसे क्लिक करूंगा दोस्तों यहाँ पर हमारे सामने ये वाला ऑप्शन आ गया। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि भाई यहाँ पर जो hundred percent late late fee protection देखने को मिलता है, मतलब यहाँ पर आपको कोई भी लेट फीस नहीं देनी है क्योंकि समय से पहले ही ये आपको बता देते हैं कि कितने रुपए की पेमेंट करनी है। अब यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं। एक तो ये कहते हैं कि भाई अगर आपके पास पूरा पैसा नहीं है नौ हज़ार छः सौ तिरसठ रुपये या आपका जो भी जो है बिल है, अगर पूरा पैसा नहीं है तो उसमें से आप छोटी सी अमाउंट यहाँ पर पे कर सकते हैं। पर दोस्तों अगर ये छोटी सी अमाउंट आप पे करके, ठीक है, और बच जाएंगे तो आपको कुछ ना कुछ पेनल्टी यहाँ पर जो है लग जाती है, ठीक है, आपको एक्स्ट्रा पैसा देना पड़ता है, पेनल्टी यहाँ पर चार्ज हो जाती है। तो ऐसे में कोशिश करें कि कभी भी जो भी आपका credit card का बिल है, अगर आपके पास पूरा पैसा पेमेंट करने के लिए है तो पूरे की ही पेमेंट करें। यहाँ पर दोस्तों कोई भी जो है आपको छोटी मोटी पेमेंट नहीं करनी है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, आप जैसे नौ हज़ार छः सौ तिरसठ रुपये है, मैं इस पर क्लिक करूँगा, जैसे क्लिक करूँगा मेरे सामने ये वाला इंटरफेस आ गया। अब यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा दो ऑप्शन कि भाई क्रेडिट से मैं पेमेंट कर सकता हूँ या अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा दोस्तों यूपीआई का कि मैं यहाँ पर यूपीआई से पेमेंट कर सकता हूँ। व्यू ऑल वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर मैं क्लिक करूँगा और जैसे क्लिक करूंगा दोस्तों यहाँ पर मेरे सामने बहुत सारे ऑप्शन आ गए। ऑप्शन है दोस्तों कि मैं यहाँ पर Google Pay, PhonePe, Paytm, PayZapp, H D F C bank, S B I या आई सी आई सी बैंक, किसी एक से यहाँ पर मैं पेमेंट कर सकता हूँ। तो जो भी आपको ऑप्शन लगता है, ठीक है, उस ऑप्शन को आप सिलेक्ट कर लेंगे। मैं यहाँ पर दोस्तों फ़ोन पे सिलेक्ट करूँगा। फ़ोन पे सिलेक्ट करने के बाद मेरे सामने ये वाला इंटरफेस आ गया और यहाँ पर दोस्तों पे नाउ पर क्लिक करूँगा। पे नाउ पर क्लिक करने के बाद मेरे सामने दोस्तों कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर मेरे सामने तीन बैंक आ गए, ठीक है, कि Union Bank of India, Punjab National Bank या ए you small bank. मैं किसी एक को यहाँ पर सेलेक्ट करके इसकी पेमेंट कर दूंगा, ठीक है। मैंने यहाँ पर सिक्योरिटी पासवर्ड डाल दिया और देखो यहाँ पर मैंने पेमेंट कर दी। अभी आप देखेंगे दोस्तों हमारा जो HDFC Bank का, ठीक है, जो पेमेंट है वो सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा मैसेज हमारे सामने आ चुका है और यहाँ पर हमारे सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। आप देखोगे यहाँ पर हमें कुछ कॉइन भी मिलते हैं, रिवॉर्ड कॉइन मिलते हैं। अब यहाँ पर देखेंगे दोस्तों हमारे बैंक से पैसा कट चुका है। यहाँ पर देखो HDFC Bank का जो credit card है उसमें पेमेंट जमा हो चुका है, ठीक है। अभी मैं यहाँ पर इसको क्रॉस करूँगा, क्रॉस करने के बाद थोड़ा सा नीचे रिफ्रेश करूँगा और रिफ्रेश करने के बाद आपको दिखाऊंगा तो यहाँ पर अभी हमारी जो पेमेंट है वो सात हज़ार पाँच सौ तेरह रुपये रह चुकी है, जो कि चौदह हज़ार के आसपास थी। अब हमारा जो बिल है दोस्तों पंजाब नेशनल बैंक का रह चुका है। बाकी नीचे आप देखेंगे तो HDFC Bank में जो हमारा ड्यू था वो यहाँ पर क्लियर हो चुका है। देख रहे हो आप HDFC Bank का, ठीक है, दो credit card है, दोनों में से किसी का भी अब जो है यहाँ पर पेमेंट हमारा नहीं है। तो हमारी जो ड्यू है दोस्तों वो खत्म हो चुकी है। तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है HDFC Bank ke credit card की पेमेंट, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ दो मिनट के अंदर कर सकते हैं, बहुत ही आसान तरीके से। यहाँ पर आपको छोटे मोटे रिवॉर्ड भी मिल जाते हैं, ठीक है। तो इस एप्लीकेशन का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट्स बॉक्स में मिल जाएगा। इस ऐप पर अपने आपको रजिस्टर करके आप जो है अपने credit card की पेमेंट कर सकते हैं। आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।